सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार। आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों STUDY8HOME पे हार्दिक स्वागत है। भारत का एक मात्र ऐसा ऐप जिस पर दोस्तों ड्राइवर भर्ती की तैयारी सबसे सुंदर तरीके से, सबसे अच्छे तरीके से दोस्तों करवाई जाती है। तो आप भी अगर तैयारी कर रहे हैं तो इस ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना चाहिए। दोस्तों आज का सेशन दिल्ली पुलिस ड्राइवर भर्ती को लेकर दोस्तों काफ़ी अच्छा सेशन होने वाला है। दिल्ली पुलिस दोस्तों ड्राइवर भर्ती की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ये सेशन काफ़ी अच्छा होगा। किसी भी ड्राइवर एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो भी दोस्तों ये आपके लिए वीडियो है काफ़ी काम का साबित होने वाला है। दोस्तों मैं बता देता हूँ, हमारा जो टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल है दोस्तों, वहाँ पर आपको डेली फ्री क्विज दोस्तों ड्राइवर की, ड्राइवर की दोस्तों फ्री क्विज आपको दी जाती है। ड्राइवर की फ्री क्विज दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हैं। रात के 10 बजे का शेड्यूल उसका रहता है, लेकिन क्लास अगर लेट हो जाती है तो उसको भी थोड़ा सा क्लास के तुरंत एंड होते ही वहां स्टार्ट होती है। जैसे ही यहाँ पे क्लास खत्म होती है तुरंत वहां पर आपकी ड्राइवर की फ्री क्विज होती है। तो आप इसके लिए जो आपके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही एक बार इस सेशन को शेयर कर दें, अपने सभी साथीगण हैं वो इस क्लास को थोड़ा सा शेयर कर देंगे। सभी स्टूडेंट वो लाइक भी करेंगे क्लास को, लाइक करने के साथ साथ शेयर कर दें। मैं भी शेयर कर देता हूँ थोड़ा सा इसको, मैं टेलीग्राम पे और जो भी है ऐप के ऐप वाले स्टूडेंट्स को भी मैं सूचित कर देता हूँ। सभी को नोटिफिकेशन चल रहे, सभी क्लास में आ जाएंगे तो और भी मज़ा आएगा। जितने ज़्यादा स्टूडेंट आप जुड़ते हैं उतना ही मज़ा ज़्यादा आता है, वो तो आपको भी पता है। कोई भी टीचर होता है उसको जितनी जो ज़्यादा लोग देखते हैं तो उसका मनोबल उतना ही हाई होता है। वैसे हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो हमेशा हाई रहता है, कोई दिक्कत नहीं आती है, लेकिन फिर भी यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको शेयर कर देते हैं, सभी स्टूडेंट्स है सभी को इसका फ़ायदा मिल जाए तो आप भी शेयर कर दें थोड़ा सा। आपके पास में कोई भी आपका साथी गण है तो उसको आप इसकी, इसका लिंक है आप जरूर भेज दें। थोड़ा सा हम डिले हो जाते हैं, थोड़ा सा हम डिले हो जाते हैं, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन जल्द ही हम एक ऐसा शेड्यूल फिक्स करेंगे जिसमें हम एकदम डिजिटल बोर्ड पे लाइव क्लास के को लेकर हम आपके सामने प्रस्तुत होंगे। तो आप ज़्यादा चिंता नहीं करनी आपको, थोड़ा सा बस पेशेंस रखना है, तब तक हम इस, इस प्रकार से पढ़ते रहेंगे। तो दोस्तों आप सभी ने शेयर कर दिया होगा, एकदम हम रेडी है क्लास के लिए। तो रेडी है तो आप कमेंट में बता देते हैं कि वॉइस में कोई प्रॉब्लम अगर आ रही है तो मुझे बता सकते हैं आप। तो सभी का स्वागत है, सभी स्टूडेंट्स, सभी मेरे जो प्रिय साथीगण हैं, आप सभी का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सभी स्वस्थ हैं, आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी, मैं इसकी भी आशा रख सकता हूं, क्योंकि आप सभी है वो एकदम जी जान से दोस्तों इसमें लगे हुए हैं। तो ज़्यादा चिंता की बात यहाँ पर नहीं होने वाली है। सभी अकरम अली जी, मोनू जी, दीपक जी, राकेश जी, निशांत जी, सभी का स्वागत है। जीतू जी, कमलेश जी, मोहित जी, दिवाकर, सोनू, शुभम, जिद्दी छोरा, वाह भाई क्या नाम है, महेंद्र जी, योगेश जी, स्वागत है, सभी का स्वागत है। दोस्तों प्रश्न संख्या हम 16 पे चलते हैं। प्रश्न संख्या 16 क्या कहता है, प्रश्न आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। 15 प्रश्न दोस्तों पिछली क्लास में हमने देख कर लिए थे, तो आज हम 16 से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये एक सीरीज चल रही है। आप किसी यात्रा पर जा रहे हो और आपकी गाड़ी का टायर पंचर हो जाता है, तो आप सड़क पर चलती गाड़ी में सबसे पहले क्या करोगे?
सबसे पहले क्या करोगे, जोर से हॉर्न देना, जोर से ब्रेक लगा देना, स्टीयरिंग कसकर पकड़ लेना, वाहन पर पूर्ण नियंत्रण स्थापित करते हुए हैजर्ड लाइट को ऑन करना और सुरक्षित रूप से रोक लेंगे। तो आपको सही बताना है कि इस जो प्रश्न का जवाब है क्या होगा। एकदम बेसिक प्रश्न है, लॉजिक में बताऊंगा कि भाई परीक्षा में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। साथियों ये एक आपके ड्राइवर का बेसिक प्रश्न है, बेसिक ज्ञान का प्रश्न है। ऐसे प्रश्न निकालने जिसने शुरू कर दिए, ऐसे प्रश्नों को तरीका आ गया आपको, तो आपके चार से पांच क्वेश्चन तो दोस्तों बिना पढ़े ही आपके याद हो जाते हैं। आपको एकदम कॉमन सेंस लगाना है कि भाई हमें सबसे मतलब इंसानियत के नाते या सुरक्षित रूप से रोकने के लिए हमें करना क्या चाहिए। ऑप्शंस में से आपको सबसे बेस्ट जो आंसर होता है वो छांटना होता है। बिल्कुल सभी का स्वागत है। प्रमोद जी, दिशा क्या नाम है, दिशी जाट, देसी जाट, ठीक है, रोहित जी, सतीश जी, इमरान जी, महेंद्र जी, योगेश जी, रामनिवास जी, लोकेश जी, जीतू यादव, सभी का स्वागत है। आप सभी काफी अच्छे और प्रिय स्टूडेंट हैं। आप सभी का, सभी को मेरा राम राम, सभी का स्वागत है, सभी को नमस्कार। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सभी ने लगभग डी इसका आंसर दिया है। वाहन पर पूर्ण नियंत्रण स्थापित करते हुए हैजर्ड लाइट को ऑन कर देंगे और सुरक्षित रोक लेंगे। बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों। यहां पर एक पूछा जाता है, आपकी गाड़ी पंचर हो जाती है, क्या हो जाती है, आपकी गाड़ी पंचर हो जाती है तो आप क्या करेंगे। एक ऑप्शन आ गया साइड में सुरक्षित रखना, एक आ गया सामने वाले वाहन से बचाना, अपने आप को बचाना, एक आ गया हैजर्ड लाइट को ऑन करना। दोस्तों किसी भी प्रकार की कोई भी आपातकालीन स्थिति आ जाती है, चाहे वो टायर पंचर की हो, इंजन की हो, ब्रेक फेल होने की हो, एक्सीलेटर की हो, कोई भी हो, ठीक है, तो हैजर्ड लाइट का अगर ऑप्शन आ जाए, हैजर्ड लाइट का, तो दोस्तों आप हैजर्ड लाइट को ऑन करेंगे। अभी हैजर्ड लाइट क्या होती है, एक त्रिभुज के आकार की होती है रेड लाइट में, इसके ऊपर इस प्रकार का लिखा होता है। इसको ऑन कर देने से गाड़ी की सभी प्रकार की जो लाइटें होती है वो दोस्तों ऑन हो जाती है। गाड़ी की सभी प्रकार की जो लाइटें हैं सभी जगह ऑन हो जाती है चारों ओर। जो पार्किंग लाइट पीले रंग में होती है उन्हीं लाइटों को दोस्तों यहाँ पर हैजर्ड लाइट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है आमतौर पर। जो वीआईपी बड़ी गाड़ियां होती है इनमें हैजर्ड लाइट का अलग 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 से सिस्टम है वो दिया हुआ आता है। तो यहाँ पर आपको हैजर्ड लाइट ऑप्शन दिख जाए तो हैजर्ड लाइट का प्रयोग आपातकालीन स्थिति में वाहन को किसी भी स्थिति में अगर आपातकालीन स्थिति आ गई आपके सामने गाड़ी चलाते समय तो आप हैजर्ड लाइट का प्रयोग है वो करेंगे। इंटरव्यू में सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न होता है। दूसरी बात, हैजर्ड लाइट का नहीं है तो आप सुरक्षित रूप से सड़क के साइड में लेंगे, सुरक्षित रूप से, ये बात ध्यान रखें। अब सामने वाले वाहन से बचाना, ये आ गया। टायर आपकी गाड़ी का फटा है, गाड़ी आप किसी के पीछे चल रहे हैं, तो सामने वाली गाड़ी, पहली बात तो सामने से अगर गाड़ी विपरीत दिशा से आ रही है तो वो तो अपनी लेन में चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हमारी लेन में हमारे हमसे आगे चल रही है तो हम ब्रेक लगा के गाड़ी को धीमा कर लेंगे, तो हम सीधी सी बात है हमारी गाड़ी उसकी गाड़ी तक नहीं पहुंच पाएगी, ठीक है। तो ये बात कंडीशन होती है, तो आपको थोड़ा सा ध्यान से प्रश्न को समझना है। प्रश्न संख्या सत्रह आपके सामने है, तुरंत पढ़ें और कमेंट सेक्शन में जवाब छाप दें, सही जवाब क्या होगा। काफी अच्छा सेशन दोस्तों यहां पर होने वाला है, सभी इस क्लास को लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे।
प्रश्न सत्रह क्या कह रहा है, आप अपने वाहन को किसी पहाड़ी मार्ग पर ढलान के विपरीत मुंह करके खड़ा करना चाहते हैं तो आपके वाहन का गियर खाली स्थान डालेंगे, एक नंबर में, न्यूट्रल में, रिवर्स में और उपरोक्त में से कोई एक, यानी कोई डाल सकते हैं। आपकी गाड़ी माना कि आप क्या जा रहे हैं, चढ़ाई की ओर जा रहे हैं, आप चढ़ाई की ओर जा रहे हैं, आपका वाहन है दोस्तों ऊपर की ओर मुंह कर रखा है। अब आप गाड़ी ऐसी यहां पर रोक दी तो आप टॉप गियर डालेंगे, यानी एक नंबर डालेंगे या न्यूट्रल डालेंगे या रिवर्स डालेंगे, कौन से गियर में आपकी गाड़ी होनी चाहिए। तो सीधी सी बात है, यहां पर न्यूट्रल डाल दिया, न्यूट्रल डाल दिया तो गाड़ी पीछे के गियर में होगी, ढलान भी पीछे है, मतलब नीचे जा सकती है। एक नंबर में डाल दिया, एक नंबर आगे चलाने के लिए होता है, गाड़ी पीछे जाएगी ढलान की वजह से, मतलब काम कर सकता है। तो हम क्या करेंगे, न्यूट्रल नहीं करेंगे, रिवर्स भी नहीं करेंगे क्योंकि रिवर्स में भी पीछे जाएगी। तो हम करेंगे एक नंबर गियर में, या जो टॉप गियर भी आप लगा सकते हैं या एक नंबर गियर लगा सकते हैं। तो आपको गाड़ी चढ़ान पर अगर खड़ी करनी है तो एक नंबर का गियर आपको डालना है या टॉप का डालना है, ठीक है। आपको इन दोनों में थोड़ा सा अंतर यह करना है कि अगर दोनों आ जाए तो आपको एक नंबर को सही करना है, यह भी बात आपको ध्यान रखनी है। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए बताया है, आप सभी काफी अच्छी तैयारी कर रहे हैं, प्रश्न को समझ रहे हैं, उत्तर जवाब दे रहे हैं। अगले प्रश्न पे मैं चलता हूं। प्रश्न अगला आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, तुरंत पढ़ें और कमेंट सेक्शन में इसका जवाब है बता दें। आपका वाहन पांच वर्ष पुराना हो गया है और आप इसका प्रयोग एक कंपनी में माल ढोने में करते हैं, तो अगली बार जब इसका फिटनेस प्रमाण पत्र रिन्यू करवाना होगा तो अब वह कितनी अवधि के लिए मान्य होगा? आपकी पहली बात तो ये कि पांच साल पुराना हो गया, ठीक है भैया, आप इसका प्रयोग किसी कंपनी में माल ढोने में कर रहे हैं, मतलब कि ट्रांसपोर्ट व्हीकल है, यानी कि परिवहन वाहन है। सीधी बात है, परिवहन वाहन के लिए जो फिटनेस है वो लगातार जारी करवाना पड़ता है, लेकिन निजी गाड़ियों के लिए दोस्तों यहां पर है पंद्रह साल के लिए एक साथ जारी हो जाता है। सीधी बात है, हम समझ गए। तो अब फिटनेस प्रमाण पत्र के बारे में ये कह रहा है कि पांच साल बाद में रिन्यू करवा रहे हैं, पांच साल बाद में रिन्यू करवा रहे हैं। माना कि कोई 2020 की गाड़ी है, दो हज़ार, दो हज़ार सत्रह की मान लें या 2016 की मान लें, 2015 की मान लें, 2017 की मान लें, 2017 की गाड़ी है, पाँच साल यानी 2022 में रिन्यू करवाएगा तो 2022 तो चलो वहाँ हो सकता है क्योंकि नया नियम जो आया है अभी लागू हुआ है। नया नियम ये कहता है कि भी अब जो आपका फिटनेस प्रमाण पत्र होता है वो परिवहन वाहन, ट्रांसपोर्ट जो व्हीकल होते हैं, इनको आठ साल पुराना होने तक दो साल के लिए जारी किया जाएगा। क्या किया जाएगा? दो साल के लिए जारी किया जाएगा। ये इसका नया रूल है। तो आपको ये ध्यान रखना है, अगर नए रूल के बारे में पूछ ले तो आपको दो साल करना है, अगर पुराने रूल के अकॉर्डिंग पूछे तो आपको पर्सन की लैंग्वेज को देख लेना है, आपको एक साल करना है। हालांकि अब पूरी संभावना है कि अगर यहां से प्रश्न पूछा गया तो अभी तक जिस हिसाब से हम देख रहे हैं तो हो सकता है कि पुराने रूल के अनुसार ही पूछे, वो तो आपको पर्सन को समझना होगा, देखना पड़ेगा। आपको प्राथमिकता है वो दोस्तों पुराने वाले को देनी है एक साल को। ऑप्शन में मेरे हिसाब से ऐसा ऑप्शन नहीं आएगा, दो का ऑप्शन आएगा नहीं जैसे मैंने दिया है। तो हमने इसको थोड़ा सा जो मतलब करंट का मानते हुए यहाँ पर दो का ऑप्शन दे दिया है, वहाँ पे या तो दो का आएगा नहीं और आएगा तो फिर नए नियम के अनुसार आएगा। दो ऑप्शन में हो तो दो करना है, अदरवाइज आपको एक करना है, ये बात आप ध्यान रखें। दो नहीं होता ऑप्शन में तो मतलब कि ये पुराने रूल से पूछा गया है, एक इसका जवाब है हो जाएगा, क्योंकि फिटनेस का नया नियम आया हुआ है दो साल के लिए। अब यहाँ पर दोस्तों एक तो ये तो मैंने और ज़्यादा प्रश्न को घुमा दिया। ट्रांसपोर्ट जो व्हीकल होते हैं, न्यू व्हीकल है वो दोस्तों पहले से न्यू व्हीकल के लिए पहले से दो साल के लिए जारी किया जाता है, तो ये भी ध्यान रखना है, इसमें नया पुराना कुछ नहीं है, ये ध्यान रखना है। ट्रांसपोर्ट व्हीकल के नए वाहन के लिए प्रथम बार में दो साल के लिए फिटनेस जारी किया जाता है। बात दोस्तों यहाँ पर फिटनेस प्रमाण पत्र की आ गई है तो आपको याद रखना है धारा छप्पन, जो सेक्शन, सेक्शन छप्पन है, सेक्शन आपको छप्पन याद रखनी है, आपको धारा 190 याद रखनी है, दोनों धाराएं याद रखनी है। फॉर्म आपका जो अड़तीस है वो याद कर लेना है आपको। ये तीनों चीजें आपने अगर याद कर ली तो बस परफेक्ट है। धारा छप्पन फिटनेस अनिवार्य है। धारा नब्बे दोस्तों अगर फिटनेस के बिना गाड़ी चलाएंगे तो पंद्रह सौ रुपये की चप्पत आपको लगा दी जाएगी। अगर आपने किसी को मार डाला, किसी को तोड़ डाला या आप भारी नुकसान कर दिया तो पाँच हज़ार का जुर्माना आपको लगाया जाएगा। दूसरी बार में दस हज़ार का जुर्माना लगेगा। फॉर्म अड़तीस में फिटनेस प्रमाण पत्र को जारी किया जाता है। तो इस प्रकार से आपको छोटी छोटी बातें ध्यान रखनी है। फिटनेस को लेकर निजी वाहन होते हैं, इनके लिए पंद्रह साल के लिए जारी होता है, ये सब जानते हैं। तो ज़्यादा यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, डीपली हमें जाना नहीं है। अगले प्रश्न पे मैं चलता हूँ। प्रश्न संख्या उन्नीस है, सभी पढ़ें, अपना जवाब कमेंट सेक्शन में छाप दें। नीचे दी गई युक्तियों में से कौन सी युक्ति का प्रयोग डीजल इंजन में सर्दियों में, सर्दियों में के मौसम में किया जाता है, आपको बताना है। Choke, distributor, ignition coil, heater plug. सभी स्टूडेंट से इसका जवाब देने का प्रयास करेंगे, सभी इसको पढ़ें ध्यान से और इसका जवाब है वो कमेंट सेक्शन में छाप दें। सभी जो साथी हैं, हाँ मोनू जी आप इस क्लास में अटेंडेंस दे रहे हैं मुझे पता है। दीपक जी, दिवाकर जी, सोनू जी, शुभम जी, जिद्दी छोरा, सतीश जी, रामनिवास जी, लोकेश जी, जीतू यादव, सभी आप क्लास को देख रहे हैं, मुझे पता है। मैंने आपके कमेंट पिछले जो कमेंट देख लिया। अब नया इसका इस प्रश्न का जवाब दें। जो इस प्रश्न का जवाब डी दे रहा है वो बधाई का पात्र है दोस्तों। सभी देंगे, सुरेश जी, प्रमोद जी, देसी जाट, रोहित, सतीश, इमरान जी, महेंद्र जी, योगेश जी, गुलाब जी, सभी सभी का स्वागत है साथियों। हाँ तो देखते हैं दोस्तों, यहां पर आपको पूछा गया है डीजल इंजन के बारे में। डीजल इंजन के बारे में पूछा गया कि सर्दियों में ये हार्ड कठिनाई से स्टार्ट होता है तो इसके लिए कौन सी युक्ति काम में ली जाती है, तो इसके लिए हीटर प्लग काम में लिया जाता है। हीटर प्लग को यहां पर मैंने हीटर स्प्रिंग लिख दिया है, तो ये एक ही चीज है क्योंकि उसमें भी एक स्प्रिंग टाइप से कॉइल होती है।
ये इस हीटर प्लग का प्रयोग है वो डीजल इंजन में किया जाता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। बाकी दोस्तों इसमें choke distributor, choke distributor, ignition coil, तीनों के तीनों दोस्तों है वो किसमें प्रयोग किए जाते हैं? पेट्रोल इंजन में, ये भी ध्यान रखना है। हीटर प्लग में दोस्तों एक प्रकार का मैं बता सकता हूं, इस प्रकार का हीटर प्लग होता है, ये हीटर प्लग हो गया। तो यहां पर हीटिंग एलिमेंट हो गया, ये सबसे आगे हीटिंग एलिमेंट हो गया। इसमें दोस्तों नाइक्रोम की एक क्या होती है, स्प्रिंग होती है, नाइक्रोम, निकिल और क्रोमियम की, नाइक्रोम की इसमें स्प्रिंग होती है। और वो दोस्तों माइनस का सिरा है वो इसकी बॉडी से टच होता है, जो यहाँ पर जो इसके ऊपर चूड़ियाँ होती है इन चूड़ियों से इसको कनेक्ट किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ से माइनस जो होता है वो तो दोस्तों यहाँ से मिल जाता है, ठीक है। और जो प्लस होता है वो प्लस दोस्तों बैटरी से मिलता है, यानी पॉजिटिव टर्मिनल। तो बैटरी से पावर लेके दोस्तों ये जल जाएगा और दोस्तों सिलेंडर के अंदर जो टेम्परेचर है उसको बढ़ा देगा। अब ये काम कैसे करता है आप सभी को पता है। डीजल इंजन जो होता है वो दोस्तों कंप्रेशन के सिद्धांत पे काम करता है। कंप्रेशन यानी हवा को दबाया जाएगा, दबाकर उसको गर्म किया जाएगा, गर्म होगी तो गर्म हवा पर डीजल का स्प्रे किया जाएगा और स्प्रे करने से डीजल जल जाएगा। मतलब क्या हुआ, हवा का गर्म होना जरूरी है। क्या जरूरी है? हवा का गर्म होना डीजल इंजन में जरूरी है, नहीं तो डीजल नहीं जलेगा। अब सर्दी का मौसम है, टेम्परेचर काफ़ी डाउन चला गया है, तो हवा है या जो इंजन है वो काफ़ी ठंडा पड़ गया है, तो हवा गर्म कैसे होगी? केवल कंप्रेशन से वो गर्म नहीं होगी। तो इसलिए हीटर प्लग को ऑन, जैसे आप चाबी घुमाओगे गाड़ी की, तुरंत हीटर प्लग एक्टिव हो जाएगा और आपके जो सिलेंडर के अंदर जो हवा का कंप्रेशन हो रहा है उस हवा को गर्म करेगा। किसको करेगा? उस अंदर की हवा को गर्म करने का काम है वो हीटर प्लग कर देगा, या अंदर का जो टेम्परेचर है उसको बढ़ा देगा। बढ़ाते ही जैसे ही आप सेल्फ मारते हैं तो तुरंत गाड़ी स्टार्ट है वो हो जाती है। किसके कारण? हीटर प्लग के कारण। यही काम दोस्तों यहां पर पेट्रोल इंजन की बात करता हूं तो चोक करती है। चोक का काम क्या है दोस्तों? चोक एक प्रकार से कार्बोरेटर का भाग है। किसका भाग है? कार्बू कार्बोरेटर का भाग है। क्या दोस्तों यहां पर चोक जो है, ठीक है। अब इसमें दोस्तों हवा और पेट्रोल का मिश्रण है वो तैयार किया जाता है, आप सभी को पता है। तो चोक क्या होती है? हवा की ओर चोक लगाई जाती है, सी है वो हवा की ओर लगाया जाता है। आप सभी को पता होगा कि जो पेट्रोल इंजन होते हैं इनमें जो कार्बोरेटर होता है, दोस्तों मैं इसका थोड़ा डायग्राम बना रहा हूं, थोड़ा सा डायग्राम सही नहीं बना। इस प्रकार से दोस्तों यहां पर आपका कार्बोरेटर का डायग्राम होता है, ठीक है। यहां से एयर आती है, ए लिख दिया मैंने। यहां से दोस्तों यहां पर एक कंटेनर लगा रहता है जहां से पी आता है, यहां पी सेक्शन होता है। तो जो चोक वाल है, चोक वाल यहां पर आपके एयर फिल्टर की साइड में इसको काम में लिया जाएगा, यानी हवा की जो मात्रा है उसको नियंत्रित किया जाएगा। यहां पर दोस्तों आपके क्या लगाई जाएगी? चोक लगाई जाएगी। चोक क्या करेगी? जो हवा आएगी इसको कंट्रोल करने का काम करेगी।
तो अब आपसे यह पूछा जा सकता है कि भी पेट्रोल इंजन में सर्दी के मौसम में इंजन स्टार्ट नहीं होने पर किस युक्ति का प्रयोग किया जाता है? चोक का। चोक क्या करती है? कार्बोरेटर में हवा पेट्रोल का जो मिश्रण होता है उसमें हवा को नियंत्रित करती है। किसको? हवा को। अब जैसे ही हवा को नियंत्रित करेगी तो दोस्तों पेट्रोल और हवा का जो मिश्रण है वो तेज हो जाएगा, धनवान हो जाएगा, रिच हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ? पेट्रोल आसानी से जलता है, पेट्रोल की मात्रा जैसे ही बढ़ेगी तो इंजन आसानी से स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन बात आती है जब चोक लगी रह जाए, बात आती है जब चोक लगी रह जाए तो दोस्तों क्या होगा? चोक लगी रह गई तो इसका मतलब है कि हवा जो पेट्रोल का मिश्रण है, हवा प्लस पेट्रोल का मिश्रण है वो रिच जाएगा, रिच एंड धनवान, यानी कि पेट्रोल ज्यादा जाएगा तो ईंधन ज्यादा खपत होगा, माइलेज कम देगा, काला धुआं देगा। कैसा देगा? काला धुआं। यहां पर आपको ध्यान देना है, इंजन अगर इंजन अगर सफेद या ब्लू धुआं, नीले धुएं की बात कर ले, आसमानी कलर का धुआं या सफेद धुआं की बात करें तो दोस्तों किसके कारण देता है? इंजन ऑयल के जलने से, इंजन ऑयल या इंजन तेल। दोस्तों ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है कि तेल किसको कहेंगे, तेल किसको कहेंगे। दोस्तों आप सभी छाप दें कमेंट में, तेल क्या है, ऑयल क्या है और दोस्तों ईंधन क्या है। ये सभी में आपको अंतर यहां पर करना है। तेल को दोस्तों, तेल को ही दोस्तों ऑयल बोला जाता है। अब आपको पूछ ले कि तेल की खपत, पूछ ले ऑयल की खपत, पूछ ले ईंधन की खपत। दोस्तों ईंधन की खपत होगी तो काला यानी कि ब्लैक आपका जो है आपका धुआं आने वाला है। काला धुआं मतलब कि कार्बन के कण, कार्बन के कण काला धुआं मतलब कि हमारा डीजल या पेट्रोल ज्यादा जल रहा है। और ऑयल की खपत यानी कि जो आपका ऑयल जल रहा है मतलब सफेद या ब्लू है वो दोस्तों आपका मतलब ऑयल के जलने से धुआं है वो निकलता है। तो धुएं के संबंध में भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। अब मैं बात कर लेता हूं, यहां पे आपकी चोक आ गई, जो पेट्रोल इंजन होता है इसमें दोस्तों आपका ये हो गया आपका इंजन, ये हो गया आपका इंजन। इस इंजन में दोस्तों आपको पता है सिलेंडर लगा रहता है, ये माना कि इसके अंदर सिलेंडर है। सिलेंडर के ऊपर दोस्तों यहां पर क्या लगा रहता है? स्पार्क प्लग लगा रहता है। ये स्पार्क प्लग हो गया, माना कि स्पार्क प्लग को बीस हजार की वोल्टेज का करंट चाहिए। अब ये भैया कहां से आएगा? हमने कह दिया बैटरी लगी है, बैटरी दे दे। बैटरी के पास में तो मात्र बारह वोल्ट की बैटरी है, इतनी पावर नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इस बैटरी के आगे दोस्तों यहां पर लगा देंगे इग्निशन कॉइल। इग्निशन कॉइल क्या करेगी, इसमें एक इस प्रकार की वाइंडिंग करी हुई है जो कि एनर्जी को बढ़ाने का काम करेगी, ये इस वोल्टेज को बढ़ाएगी। इग्निशन कॉइल है वो डिस्ट्रीब्यूटर से जुड़ी है और डिस्ट्रीब्यूटर इस इग्निशन कॉइल से जो वोल्टेज आ रहा है वो स्पार्क प्लग को बांटने का काम कर रहा है। जैसे नाम से पता चल रहा है डिस्ट्रीब्यूट करना यानी बांटना। तो यहां पर ये सारी की सारी प्रणाली आपको याद रखनी है। बैटरी से इग्निशन कॉइल, इग्निशन कॉइल से डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर है वो जो समय के अनुसार जो स्पार्क प्लग होता है इनको सप्लाई है वो करता रहता है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही जवाब जिसने डी बताया है आप बधाई के पात्र हैं और दोस्तों आप अच्छी तैयारी कर रहे हैं ये मान सकता हूं मैं। तो आपने समझ लिया कि भी चोक है वो पेट्रोल इंजन में होती है, डिस्ट्रीब्यूटर भी इस पेट्रोल में होता है, इग्निशन कॉइल है वो भी दोस्तों पेट्रोल में होती है। इग्निशन कॉइल को कई कई लोग हीटर प्लग समझ लेते हैं कि इग्निशन करती है, डीजल इंजन को अंदर से गर्म करती है, ऐसा मान के वो गलत कर देते हैं, जैसा कि इस प्रश्न पे आपने कमेंट सेक्शन में सी भी दिया है। तो हीटर स्प्रिंग याद रखना आपको कि डीजल इंजन में हीटर स्प्रिंग काम आती है और पेट्रोल इंजन में चोक, डिस्ट्रीब्यूटर और आपकी इग्निशन कॉइल काम में आती है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, अपने आप गियर लगने वाली मोटर कार यानी बिना गियर वाली मोटर कार के लिए लाइसेंस हेतु आवेदक की कम से कम उम्र होनी चाहिए। बिना गियर की बात आ गई है, मोटरसाइकिल की बात आ गई है, कमेंट सेक्शन में जल्दी प्रश्न का उत्तर है छाप दें, सभी छाप दें, सभी को आ रहा है। कल की क्लास में भी प्रश्न आया था, कल की क्लास में प्रश्न अलग था थोड़ा सा, ये भी आज अलग है, तो आपको थोड़ा सोच समझ के देना है। दोस्तों इस प्रश्न का सभी को पता है, मुझे पता है सभी का, सभी बधाई के पात्र हैं, सभी का प्रश्न का जवाब सही हो रहा है, सभी ए ऑप्शन दे रहे हैं, सभी का सही है। बात दोस्तों 50 सीसी से कम किया जाए, बात अगर बिना गियर वाली मोटरसाइकिल किया जाए तो दोस्तों आपकी उम्र है 16 साल की है तो भी आप लाइसेंस बनवा सकते हैं। कंडीशन है आप अपने माता पिता के सहमति पत्र देंगे, किसका, माता पिता का। बात अगर 35 सीसी से कम किया जाए तो लाइसेंस की आवश्यकता नहीं है। बात अगर 50 सीसी से ज़्यादा किया जाए तो दोस्तों आपकी उम्र 18 साल है वो होनी चाहिए। बात अगर परिवहन वाहन की, ट्रांसपोर्ट की, वाणिज्यिक की, उद्योग धंधों में, पर्यटक के रूप में, इस प्रकार से माल ढोने में, यात्रियों को ढोने में, पब्लिक प्लेस पर गाड़ी चलाने में, इस प्रकार किया जाए तो दोस्तों आपको 20 साल करना है। ये बात आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। तो दोस्तों अलग अगले प्रश्न पे मैं चलता हूं। प्रश्न संख्या 21 है। वाहन में रेडिएटर प्राय तांबा और पीतल के मिश्र धातु के बनाए जाते हैं, क्योंकि ये आसानी से ठंडे हो जाते हैं, ये आसानी से ठंडे हो जाते हैं और पानी को जमने से रोकते हैं, ठीक है। ये इंजन को बिना कूलेंट ठंडा कर देते हैं, ये जंग रोधी होते हैं। उपरोक्त सभी सभी कमेंट सेक्शन में छापें, मुझे पूरा पता है आप इसका जवाब डी देने वाले हैं। क्या देने वाले हैं? डी देने वाले हैं। डी तो कैसे हो जाएगा, बिना कूलेंट के ठंडा कर देता है क्या रेडिएटर? बिना कूलेंट के कोई ठंडा कर सकता है क्या? तो डी तो होगा नहीं दोस्तों, समझ लेना ध्यान से, आप सोच समझ के जवाब देना, कहीं गलत नहीं कर दें आप। तो इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों, कमेंट सेक्शन में सभी छापें। दोस्तों रेडिएटर किसका बनाया जाता है? तांबे और पीतल का बनाया जाता है, पहली बात तो। अब क्यों बनाया जाता है दोस्तों? क्योंकि ये जंग रोधी होता है, इसको जंग नहीं लगता, क्योंकि लगातार इसको काम में लेना होता है, पानी इसमें हमेशा रहता है, पानी या कूलेंट है वो इसमें रहता है, तो दोस्तों ये जंग रोधी होता है। यही कारण है कि जो रेडिएटर है जंग रोधी होने के कारण पीतल और जो तांबा है इसका मिश्र धातु का बनाया जाता है। तो आपका जो आपने अगर इसका सी जवाब दिया है तो आप बधाई के पात्र हैं और आपका सिलेक्शन पक्का होगा, मैं उम्मीद करता हूं, क्योंकि ये काफ़ी अच्छा प्रश्न था और इसका जवाब भी आपने अगर सही दे दिया तो काफ़ी अच्छी बात है। नेक्स्ट प्रश्न है, मोटर वाहन अधिनियम के, मोटर वाहन अधिनियम के संबंध में गलत कथन बताइए। सभी इसको पढ़ें। मोटर वाहन अधिनियम 1988 1 जुलाई उन्नीस सौ नवासी को लागू हुआ है, तो 1988 लागू उन्नीस सौ नवासी में 1 जुलाई को हो रहा है। मोटर एम वी ए उन्नीस सौ अट्ठासी में अब तक 5 बार संशोधन हो चुका है। एम वी ए उन्नीस सौ अट्ठासी में अंतिम संशोधन 1 सितंबर 2019 में लागू हुआ। उपरोक्त सभी सही है। सभी जवाब है वो अपना जवाब कमेंट सेक्शन में छाप दें। सभी का जवाब है वो दोस्तों कमेंट सेक्शन में आ जाना चाहिए।
यहाँ पर दोस्तों मोटर व्हीकल एक्ट 1988 की बात करते हैं। एक तो था दोस्तों 1988 का मोटर व्हीकल एक्ट, एक दोस्तों उन्नीस सौ नवासी का था सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल। इन दोनों में थोड़ा सा आपको अंतर कर लेना है दोस्तों। सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल है दोस्तों, उनको दोस्तों उन्नीस सौ नवासी के नाम से जाना जाता है, उनको उन्नीस सौ नवासी के नाम से जाना जाता है। मैं दोबारा से बता देता हूं, बात आ जाए अगर एम वी ए की तो दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठासी है, उन्नीस सौ अट्ठासी है। बात आ जाए सी एम वी आर की तो दोस्तों ये उन्नीस सौ नवासी है। ये दो दोस्तों यहाँ पर जारी हुए थे, एक तो सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल जारी हुए थे, एक मोटर व्हीकल एक्ट जारी हुआ था। इन दोनों में से आपके प्रश्न आ सकते हैं, दोनों को हमें पढ़ना है, हम मिलजुल कर इन दोनों को पढ़ते हैं। तो बात यहाँ पर पूछा है कि भी उन्नीस सौ अट्ठासी का जो मोटर वाहन अधिनियम है एम वी उन्नीस सौ अट्ठासी वो कब लागू हुआ, तो ये एक जुलाई उन्नीस सौ नवासी को लागू हुआ था, बिल्कुल सही है। इसमें पांच बार संशोधन भी हो चुका है, पांचवां संशोधन 2019 में एक सितंबर को लागू हुआ, ये भी सही है। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है कि जो पांचवां संशोधन है इसमें सबसे पहले व्हीकल रिकॉल का यहाँ पर धारा 110 में यहाँ पर उल्लेख किया गया है, 110 बी में। नेक व्यक्ति का उल्लेख धारा एक सौ चौंतीस ए में पहली बार किया गया है। गोल्डन हॉर्न का जो उल्लेख है धारा दो की उपधारा बारह ए में यहाँ पर उल्लेख किया गया है, पहली बार जोड़ा गया है। हेलमेट का है, सीट बेल्ट का है, ओवरलोडिंग का है, लाइसेंस जो रिफ्रेशिंग कोर्स होता है इसको भी दोस्तों पहली बार जोड़ा गया है। तो इस प्रकार की चीज़ें पहली बार इसमें जोड़ी गई है। दस्तावेजों का डिजिटलाइजेशन करना है या इसमें दोस्तों कोई अन्य जो काम होते हैं, अन्य कई प्रकार की धाराएं इसमें जोड़ी गई है। तो आपको सारी की सारी जो नई चीज़ें हैं उनको थोड़ा सा ध्यान से देख लेना है। अगर आप STUDY8HOME से कोर्स परचेज कर चुके हैं, आप कोर्स में पढ़ रहे हैं, तो आपको जो क्लास संख्या चार पाँच छः इन तीनों क्लासों को देख लेना, पूरा एक्ट आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा। क्लास संख्या चार पाँच छः देख लेना, आपको मजा आएगा। और हर एक चीज़ को यहाँ पर मतलब डिफाइन किया गया है, तो पूरी कंप्लीट जानकारी वहाँ पर मिल जाएगी। दोस्तों अगर आप दिल्ली पुलिस ड्राइवर की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको भी रिकमेंड करूंगा कि आप हमारा STUDY8HOME पे ऑनलाइन कोर्स है वो ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी सस्ता कोर्स अभी आ रहा है, इसके लिए तुरंत आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना है। डाउनलोड करके दोस्तों उसमें कोर्स में जाओ, कोर्स में जाओगे तो दिल्ली पुलिस ड्राइवर के नाम से कोर्स मिलेगा, उसे ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप कोर्स ज्वाइन करके केवल बुक लेना चाहते हैं तो दोस्तों आप बुक भी प्राप्त कर ले, कर सकते हैं। बुक हमारी नाइन्टी नाइन रुपये की है। ऐप के अंदर आपको यहाँ पर pdf मिलेगी पढ़ने के लिए। कंप्लीट सिलेबस दोस्तों ये बुक है। आप जिन्होंने दोस्तों पहले से परचेज कर रखी है उनकी भी दोस्तों अपडेट हो चुकी है, बुक को नया अपडेट कर दिया गया है, फिर से नई चीज़ें इसमें दे दी गई है और भी इसको मॉडिफाई करके शानदार बनाया गया है। तो जिन्होंने पहले से परचेज कर रखी है उनको कुछ नहीं करना, आपको अपने आप अपडेट वाली बुक मिल जाएगी। जिन्होंने कोर्स ले रखा है उनको फ्री में ई बुक ये साथ में मिल रही है, तो आप चिंता न करें। जो नहीं किए वो अब कर सकते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो अगले प्रश्न पे मैं चलता हूं, प्रश्न संख्या तेईस। एच एस आर पी पंजीकरण प्लेट के संबंध में सही कथन नहीं है। हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट है, इसके संबंध में आपको प्रश्न पूछा गया है, आपको गलत कथन बताना है। क्या है गलत कथन, यानी कि सही कथन नहीं है। प्लेट आयरन की बनी होगी, नंबर एक। नंबर दो, प्लेट पर अशोक चक्र का होलोग्राम लगा होगा। नंबर तीन, ये प्लेट स्थायी रिबट से लगाई जाएगी जिससे इसे खोला नहीं जा सकता। इसका पूरा नाम अति सुरक्षा रजिस्ट्रेशन प्लेट है। कमेंट सेक्शन में सभी छाप दें इसका जवाब क्या होगा। यह भी बता दें कि भी एचएसआरपी पंजीकरण प्लेट से पहले क्या नियम था, किसी दूसरे राज्य में वाहन को रखने के लिए क्या आपका समय सीमा थी और कौन सा फॉर्म भरना पड़ता था, ये जानकारी आपको है या नहीं है। मैंने पिछली क्लास में भी ये बताने का प्रयास किया था। दूसरे राज्य में वाहन को रखते हैं, इसके संबंध में धारा कौन सी है, कौन सी धारा का संबंध है इससे है वो जो रखना पड़ता है। तो इस प्रकार की चीज़ें आप मुझे यहाँ पर बता देंगे। तो इस प्रश्न का जवाब आप दोस्तों अगर आप दे रहे हैं ए या डी तो दोस्तों आप काफ़ी अच्छा पढ़ रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए और डी जो दे रहे हैं वो इसका मतलब है वो इसमें काफ़ी अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं, क्योंकि डी तो गलत होने वाला है लेकिन ऑप्शन नंबर ए तो सही है। डी थोड़ा सा डिफिकल्ट ऑप्शन था, आपने पहली बार देखा होगा इसको, मुझे पूरी उम्मीद है, और पहले देख लिया तो और भी अच्छी बात है। तो डी जिसने दिया है वो भी सोच रहा होगा यार ऐसा नाम कहाँ से आ गया, और जो ए सोच रहा है वो तो सही बात है आयरन, आयरन होता है दोस्तों लोहा, लेकिन जो ये प्लेट होती है दोस्तों लोहा की नहीं एल्यूमिनियम की बनी होती है। किसकी? ए एल यानी कि एल्यूमिनियम की। तो ऑप्शन नंबर एक गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जिसने बताया बधाई के पात्र हैं। प्लेट पर अशोक चक्र का होलोग्राम होता है, बिल्कुल सही है। प्लेट पर स्थायी रिबिट लगाई जाएगी जिससे कि इसे खोला नहीं जा सकता। पहले क्या होता था, हमने नंबर प्लेट लगाई, हमारे पास में दो गाड़ियां हैं, हम कभी इस पे लगा लेंगे कभी उस पे लगा लेंगे और गाड़ी को चलाते रहेंगे। इस समस्या से बचने के लिए कि भी गाड़ी की जो नंबर प्लेट है वो उतरे नहीं, इसके लिए HSRP high security registration plate है। एक बार लगा दी तो दोस्तों अब ये टूट कर ही उतरेगी, वैसे नहीं उतरेगी। टूटेगी तो डैमेज हो जाएगी, फिर आपको दोबारा से बनवानी पड़ेगी, तो फिर से पैसे लगेंगे। तो इस प्रकार से इसलिए इसको कोई खोलता नहीं है। वैसे कबाड़ी जो आदमी होते हैं वो हर चीज़ का जो उपाय ढूंढ लेते हैं, तो उनका तो कोई कुछ कर नहीं सकता। वो तो कर, जो करेंगे फर्जीवाड़ा वो तो करेंगे, लेकिन यहाँ पर इसका उद्देश्य ये था कि एचएसआरपी प्लेट है वो एक प्रकार से सुरक्षित नंबर प्लेट होगी, इस प्रकार से इसको मतलब शुरू किया गया है। इसका पूरा नाम दोस्तों हिंदी में बात करता हूँ, अति सुरक्षा रजिस्ट्रेशन प्लेट, यानी कि हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट इसका नाम है, हिंदी में होता है। दोस्तों एचएसआरपी की बात आ गई तो धारा सैंतालीस क्या कहती है कि अदर स्टेट में, अदर स्टेट में अगर आप अपना वाहन रखते हैं तो 12 माह से ज़्यादा आप वाहन का उपयोग दूसरे राज्य में नहीं कर सकते। इस समस्या से बचने के लिए दोस्तों यहाँ पर एचएसआरपी प्लेट लाई गई। सॉरी दोस्तों, यहाँ पर एचएसआरपी मैंने गलत बता दिया है, वो बीएच सीरीज था। यहाँ पर आपको एचएसआरपी एक तरह से मतलब केवल सुरक्षित रखने के लिए है, मैंने आपको गलत पढ़ाना यहाँ पर शुरू कर दिया था। धारा सैंतालीस अदर स्टेट दोस्तों आप सभी को पता है बीएच सीरीज से संबंधित है। चलो हम अगले प्रश्न पे चलते हैं।
प्रश्न संख्या 24 है, किसी चौराहे पर लगी एम्बर ट्रैफिक लाइट के जलने का मतलब होगा। एम्बर अंग्रेजी में लिख देता हूं मैं, एम्बर, AMBER। सभी कमेंट सेक्शन में छाप दें इसका जवाब क्या होगा। मैं बता देता हूं, एम्बर का दूसरा शब्द आप येलो पढ़ सकते हैं, एम्बर को येलो पढ़ सकते हैं। दोस्तों ड्राइविंग रूल जो रेगुलेशंस है 2017 में जारी हुए थे उसमें इसका उल्लेख किया गया है, मोटर व्हीकल एक्ट में इसका उल्लेख किया गया है एम्बर का। कई बार दोस्तों इसका शब्द आ चुका है। आप एक कमेंट सेक्शन में ये छाप दें, निकास, चौराया निकास करना, चौराया, या ये कह दें कि निकास के लिए किस प्रकार के संकेत का दोस्तों प्रयोग किया जाता है। या बात कर लें दोस्तों यहाँ पर चौराया खाली करना, चौराहा खाली करने का दोस्तों अगर आपको पूछ ले तो आप क्या बताएंगे, चौराहे को खाली करने पर किस संकेत का प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रश्न का सभी जवाब कमेंट सेक्शन में छाप दें, सही जवाब क्या होगा। दोस्तों इस क्लास के तुरंत एंड होने पर, तुरंत एंड होने के पश्चात है हम टेलीग्राम पर क्विज करने वाले हैं, तो सभी है उस क्विज को ज्वाइन जरूर करें। मैं सभी से आशा रखता हूं आप सभी ज्वाइन करेंगे और सभी उसमें पार्टिसिपेट करेंगे और अच्छा जवाब देकर आप स्वयं ये देख सकते हैं कि मैंने कितने सही किए हैं। तुरंत वहां पर सही जवाब भी आपको प्राप्त होगा और गलत जवाब आपने दिया है तो गलत जवाब भी आपको शो कर देगा। तो तुरंत क्विज आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों 24 नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। आपने दोस्तों यहां पर मुझे पूरी उम्मीद है एम्बर का मैंने आपको येलो बता दिया था, मैंने बता दिया येलो होता है। येलो को देखकर आप कह सकते हैं रुकने का होगा, ठीक है, रुकने का हो होता है बिल्कुल, येलो का रुकने का होता है, लेकिन ध्यान रहे चौराया खाली करने का भी होता है। कंडीशन बताऊं मैं, आपका कोई चौराया है, चौराया है और आप दोस्तों यहां से मतलब कि ये सड़क है और यहां पर आप यहां पर आ चुके हैं, येलो लाइट ऑन हो चुकी है, क्या हो चुकी है, ऑन, तो आपको यहां पर स्टॉप रेखा पर रुकना पड़ेगा। पहली बात तो यह हो गई। आप यहां पर दूसरी कंडीशन में बताता हूं, आप यहां पर आ रहे हैं, आते आते जैसे ही इसमें एंटर हुए, एंटर होते ही येलो लाइट ऑन हो गई, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, आप तो एंटर हो गए, स्टॉप रेखा को आपने पार कर लिया है, इसका मतलब ये जो चौराया है आपको इसको पार करके निकल जाना है, यानी कि चौराया खाली करो। इसे ही दोस्तों निकास कहा जाता है, निकास यानी कि यहां से बाहर निकलें। तो जो आपकी जो एम्बर ट्रैफिक लाइट है, एम्बर दोस्तों येलो को भी कहा जा सकता है, येलो से मिला जुला नाम है, इस येलो लाइट को ही दोस्तों एम्बर लाइट बोला जाता है, ये आप ध्यान रखें। मैंने जानबूझ के यहाँ पर एम्बर लाइट लिखा है क्योंकि मुझे ये सिखाना है कि जो पीली लाइट होती है उसको एम्बर भी बोला जाता है, इसीलिए मैंने नए शब्द का इस्तेमाल यहाँ पे किया है। ये किसी ने आज तक नहीं बताया होगा। ऐसी जो सीक्रेट चीजें होती है वो हर किसी के बस की बात नहीं है बताना, पढ़ाना, सिखाना। तो यहाँ पर रुकना भी हो जाएगा और दोस्तों यहाँ पर आपके चौराया खाली करना भी हो जाएगा। जिसने दोस्तों डी आंसर बताया है सभी आप बधाई के पात्र हैं और आप दोस्तों काफी अच्छी तैयारी कर रहे हैं, ये मान सकता हूं, आप सोच समझ के जवाब दे रहे हैं। तो दोस्तों सभी का स्वागत है। मोहित जी, आपने भी सही जवाब दिया है, तो ज़्यादा चिंता आपको यहां पर नहीं करनी है। सोनू जी, शुभम जी, देसी जाट, रामनिवास जी, गुलाब जी, योगेश जी, महेंद्र जी, आप सभी कमेंट कर रहे हैं अपने और सही जवाब देने का प्रयास कर रहे हैं, तो आप सभी अच्छा काम कर रहे हैं। कमेंट में बताना चाहिए, अपने आप का अवलोकन होता है, तो आप सभी मतलब कमेंट सेक्शन में अपना जवाब वो देते रहें। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, गोल्डन आवर या स्वर्णिम घंटा के बारे में सही कथन नहीं है। यह समय किसी घटना के तुरंत बाद का एक घंटे का समय होता है। इस एक घंटे में पीड़ित की सहायता करने वाला व्यक्ति एक अच्छा सामरी कहलाता है। गोल्डन आवर का वर्ण धारा धारा दो की बारह, यहां पर दोस्तों यहां पर क्या पढ़ना है, दो की धारा बारह ए पढ़ना है आपको, में किया गया है। यह पीड़ित व्यक्ति के लिए सबसे खतरनाक समय होता है। अब बताओ कौन सा जवाब सही होगा। आप इसका प्रश्न का जवाब कमेंट सेक्शन में सभी छाप के बताएंगे कौन सा होगा। मैं तब तक बता देता हूं, गोल्डन आवर है दोस्तों, गोल्डन आवर को स्वर्णिम घंटा भी बोला जाता है। इसका दोस्तों पहली बार 2019 में जो संशोधन हुआ है, इसको पहली बार जोड़ा गया है गोल्डन आवर को। ये किसी घटना के तुरंत बाद का एक घंटे का समय होता है, बिल्कुल सही बात है। इसका उल्लेख धारा दो की बारह ए में किया गया है, धारा दो की उपधारा बारह ए में किया गया है। और गोल्डन आवर में किसी व्यक्ति की सहायता कोई करता है, गोल्डन जो आवर होता है, कोई घायल व्यक्ति होता है, उसमें दोस्तों एक व्यक्ति की सहायता की जाती है प्रथम घंटे में। जो सहायता व्यक्ति करेगा उसको दोस्तों नेक व्यक्ति, गुड समैरिटन, अच्छा सामरी ये भी कहते हैं। धारा दो धारा दो की उपधारा बारह ए पढ़ते हैं तो आपको याद धारा एक सौ चौंतीस ए भी आ जानी चाहिए, आपको ये याद रहे। पांच हजार का अवार्ड भी मिल सकता है, प्रशस्ति पत्र भी मिल सकता है। तो इस प्रश्न का जवाब दोस्तों जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी बताया है, आप सभी बधाई के पात्र हैं। सभी का जवाब काफी लोगों ने इसका अच्छा जवाब दिया है। प्रमोद जी, दिवाकर जी, मोहित जी, कमलेश जी, योगेश जी, महेंद्र जी, जीतू जी, दोस्तों आपका काफी अच्छा जवाब आ रहे हैं। दीपक जी, हाँ निशान जी, अकरम अली जी, सभी का, गुलाब जी, सभी का जवाब अच्छा आ रहा है, तो आप सभी बधाई के पात्र हैं। और दोस्तों आपने ऑप्शन नंबर डी नहीं दिया है तो थोड़ा सा आपको ध्यान से पढ़ने की आवश्यकता है। तो दोस्तों यहां पर जो पीड़ित व्यक्ति के लिए खतरनाक, ये खतरनाक नहीं होता, नाजुक समय होता है, नाजुक समय होता है। नाजुक यानी होता है किसी के लिए मतलब कि हम उसको बचा सकते हैं। खतरनाक क्या हो गया, खतरनाक यानी मतलब कि उसके लिए और खतरा उत्पन्न हो रहा है, और खतरा उत्पन्न नहीं होता। जो गोल्डन होर होता है, अब भी घायल तो हो चुका है, अब यह समय उसके लिए नाजुक समय है और अब इस समय में हम उसकी जान बचा सकते हैं, उसकी जान ये हम बचा सकते हैं। ये एक घंटे का समय है, वो दोस्तों नाजुक होगा, एक घंटे के बाद का समय है वो खतरनाक की ओर बढ़ता जाएगा। ये आपको ध्यान रखना, ये प्रश्न पूछा जा चुका है, इसीलिए मैंने आपको नाजुक में और खतरनाक में अंतर बताया है। शब्द खतरनाक आ जाए मतलब कि गलत है, नाजुक आ जाए मतलब कि सही है। यानी कि एक पीड़ित व्यक्ति, घायल व्यक्ति के लिए दोस्तों जो एक घंटे का समय होता है वो उसके लिए एक स्वर्णिम घंटा होता है, उसके जीवन के लिए अनमोल होता है, इसलिए वो नाजुक होता है। प्रश्न संख्या 26 आपके सामने है।
यातायात के वे संकेत जो सड़क के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। यातायात के सिंपल प्रश्न है, देखते हैं कौन क्या जवाब देता है। मुझे पूरी उम्मीद है आप कुछ ना कुछ गड़बड़ इसमें भी करेंगे। यातायात के वे संकेत जो सड़क के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं और हमें सावधान करने में सहयोग करते हैं, चिन्ह हो सकता है। कौन सा होगा? सूचनात्मक, चेतावनी, आदेशात्मक, उपरोक्त में से सभी। दोस्तों यहां पर मुझे पूरी उम्मीद है आप जवाब देंगे सूचनात्मक। क्या है? आप जवाब देंगे सूचनात्मक। देखते हैं सभी कमेंट सेक्शन में अपना जवाब दें, इसका सही जवाब क्या होगा। मैंने प्रश्न पूछा, यातायात के वे संकेत जो सड़क पर जानकारी प्रदान करते हैं और हमें सावधान करने में सहयोग करते हैं, सड़क के बारे में जानकारी देते हैं, सड़क के बारे में याद रखना, ध्यान से देख लेना, सड़क के बारे में और हमें सावधान करने में, ये दो शब्द आप देख लेना। सड़क के बारे में जानकारी, हमें सावधान करने में सहायता करते हैं, कौन से संकेत हो सकते हैं। केवल जानकारी आ जाता तो अलग जवाब था, सड़क के बारे में जानकारी आ गया तो अलग हो गया है। तो थोड़ा सा आपको यहां पर क्या है, सतर्क रह के इस, इस जवाब, इसका जवाब देना है। सभी जवाब दे रहे हैं, मोहित जी, दिवाकर जी, रामनिवास जी, लोकेश जी, जीतू यादव, महेंद्र जी, जतिन जी, सभी का स्वागत है, सभी को राम राम। काफी अच्छी आप तैयारी कर रहे हैं, मुझे पूरी उम्मीद है। और दोस्तों काफी स्टूडेंट्स ने इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी दिया है और बी ही होगा। दोस्तों सड़क के बारे में जानकारी, सड़क की जानकारी कौन बताता है? चेतावनी संकेत। सावधान कौन करता है? सचेत कौन करता है? स-, इसको दोस्तों कई नामों से जान सकते हैं। सावधानी संकेत, सूचना बताने वाला, संकेतात्मक, प्रीकॉशनरी, पहले ही सूचना बता देने वाला कि भाई सड़क पर गड्ढा है, सड़क पर बजरी है, सड़क पर ब्रेकर आ रहा है, सड़क पर आगे मोड़ है, इस प्रकार की चीजें कौन बताता है दोस्तों? सूच, ये आपके सॉरी चेतावनी संकेत बताता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहां पर सही जवाब है, हो जाएगा। बात दोस्तों यहां पर संकेतों की आ गई है तो दोस्तों इनको जारी करने का काम आईआरसी करती है। आईआरसी की स्थापना की बात करते हैं 1934 में होती है। आईआरसी का पूरा नाम इंडियन रोड कांग्रेस करती है। ये इस इन संकेतों का प्रकाशन का काम करती है। बात दोस्तों यहां पर संकेतों आ गई है तो दोस्तों यहां पर धारा आपको, यहां पर धारा आपको 116 याद कर लेनी है, धारा 119 याद कर लेनी है, धारा 177 याद कर लेनी है, धारा जुर्माना यहां पर 500 से 1500 याद कर लेना है। तो यहां पर धारा 116 क्या कहती है? सड़क नियमों को लगाने की पावर किसके पास में है? सरकार के पास में है, या वो किसी के माध्यम से लगा सकती है। यानी कि जो संकेत लगाए जाएंगे धारा 116 में, धारा 119, 116 के जो संकेत लगाए गए हैं ड्राइवर के कर्तव्य, धारा 177 अगर इन कर्तव्यों को आपने नहीं माना तो आपके ऊपर जुर्माना लगाया जा सकता है, पहली बार में 500, दूसरी बार में 1500। बात अगर दोस्तों कर्तव्य की आ गई है तो कर्तव्य एक जगह और है, धारा 134 में ड्राइवर के दुर्घटना के समय कर्तव्य बताए गए हैं। तो यहां पर ये छोटी-छोटी बातें आपको ध्यान रखनी है। तो मैं अगले प्रश्न पे मैं चलता हूं।
प्रश्न संख्या सत्ताईस आपके सामने है। निम्न में से निजी वाहन वह दस्तावेज जिसकी अवधि पंद्रह वर्ष नहीं होती है। निजी वाहन का वह दस्तावेज जिसकी अवधि पंद्रह वर्ष नहीं होती। बिल्कुल सिंपल प्रश्न है। सभी प्रश्न इस, सभी जो स्टूडेंट है इस प्रश्न का जवाब है कमेंट सेक्शन में छाप दें। दोस्तों मैं फिर से बता देता हूं, अगर आपने अभी तक हमारा एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं, सॉरी डाउनलोड नहीं किया है तो आप हमारा mobile application study at home को डाउनलोड कर सकते हैं। यहां पर complete online course Delhi police driver भर्ती को लेकर दोस्तों करवाया जा रहा है और दोस्तों अभी डिस्काउंट में चल रहा है। उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये का कोर्स है, मात्र तीन सौ निन्यानवे में आ रहा है। उन्नीस सौ, उन्नीस सौ निन्यानवे का दोस्तों कोर्स है और मात्र अभी तीन सौ निन्यानवे में आ रहा है, तुरंत ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी फीस बढ़ने वाली है, मैं फिर से बता देता हूं, बढ़ने से पहले आप इसे परचेज कर सकते हैं। और बेस्ट बुक ड्राइवर की चाहिए तो वो भी आपको यहाँ पर मिलती है, तो आप उसे भी ले सकते हैं। इसके लिए भी आपको इस ऐप के अंदर जाना है, ऐप के अंदर जाके बुक सेक्शन मिलेगा, उसमें जाएंगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएगी। फ्री की आपको चाहिए, फ्री की बुक चाहिए तो दोस्तों फ्री की बुक टेलीग्राम पर अपलोड कर दी गई है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, देख सकते हैं, ले सकते हैं। टेलीग्राम पर जाएंगे, STUDY8HOME ई बुक के नाम से छप्पन पेज की pdf आपको मिल जाएगी, आप उसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर कोर्स के बारे में आपको डिस्क्रिप्शन चाहिए कि कोर्स में क्या मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है, उसके लिए भी आपको जो आपको यहाँ पर टेलीग्राम पर pdf है एक दे दी गई है, उस pdf को देख लें, कोर्स के बारे में कंप्लीट जानकारी दे दी जाएगी। कोर्स के बारे में आप अधिक जानकारी चाहते हैं तो इस ऐप के अंदर जाओ, कोर्स को खोलो, वहां पर आपको कोर्स के अंदर पता चल जाएगा कहां पर क्या अपलोड, अपलोड की गई है, कौन सी टॉपिक पढ़ा दिए हैं, कहां पर क्या क्या चीज़ें हमें अवेलेबल होगी, कौन सी सुविधा अवेलेबल होगी। तो प्रश्न संख्या सत्ताईस ये बता रहा है कि भी वाहन का कौन सा दस्तावेज है जिसकी अवधि पंद्रह साल नहीं होती। वाहन का बीमा, फिटनेस, टैक्स, पंजीकरण प्रमाण पत्र। सभी को पता है कि इंश्योरेंस जो होता है वो एक साल के लिए जारी होता है या दो साल के लिए होता है या पांच साल के लिए होता है। नए वाहनों की कंडीशन है एक साल से ज़्यादा। बाद में दोस्तों हर वाहन को यहां पर प्रत्येक साल आपको बीमा करवाना पड़ेगा। तो इसका सही जवाब आपने ए बताया है, आप बधाई के पात्र हैं, काफी अच्छा जवाब आप दे रहे हैं। दोस्तों मैं बता देता हूं, बात आ गई बीमा की, तो यहां पर दोस्तों निजी वाहनों की मैं बात कर लेता हूं। प्राइवेट व्हीकल, प्राइवेट व्हीकल में आरसी पंद्रह साल की, टैक्स पंद्रह साल का होता है, फिटनेस पंद्रह साल का होता है। तो ये आपको चीजें ध्यान में रखनी है कि भी आरसी, फिटनेस, आपका जो है टैक्स भरा जाता है गाड़ी का, ये तीनों चीजें पंद्रह साल के लिए जारी यहां पर होती है। जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल की बात करता हूं तो यहां पर आपका जो टैक्स है, फिटनेस है, ये दोस्तों समय समय पर आपको बार बार भरना पड़ता है। फिटनेस भी एक एक साल के लिए होता है, टैक्स भी प्रत्येक साल के लिए भरना होता है। प्रथम बार की बात करता हूं तो यहां पर दो साल के लिए हो सकता है ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लिए। बात बीमा की आ गई है तो यहां पर धारा आपको एक सौ छियालीस याद कर लेनी चाहिए, धारा एक सौ सैंतालीस याद कर लेनी चाहिए। धारा एक सौ सैंतालीस क्या कहती है? थर्ड पार्टी बीमा अनिवार्य है। धारा एक सौ छियालीस क्या कहती है? इंश्योरेंस आपके पास में होना चाहिए। धारा एक सौ छियानवे क्या कहती है? बीमा नहीं करवाया तो जुर्माना तैयार रखना, जुर्माना तैयार रखना अगर बीमा नहीं करवाया तो।
साथ ही ये भी ध्यान रख लेना, धारा एक सौ छियानवे में जुर्माना है वो बिना बीमा का आप वाहन चल का प्रयोग करते हैं तो कितना जुर्माना होगा, तो जुर्माना इसका प्रथम बार में 2000 होगा, दूसरी बार में 4000 होगा। साथ में या करके यहाँ पर 3 माह की कैद का भी प्रावधान है। तो ये चीजें बीमा के बारे में आ गई। बात करते हैं फिटनेस की, तो धारा 56 अनिवार्य रूप से फिटनेस प्रमाण पत्र होगा, नहीं हुआ तो धारा 190 लागू होगी और 1500 का जुर्माना आपका लागू होगा। फॉर्म 38 में फिटनेस जारी किया जाता है। ट्रांसपोर्ट में 2 साल के लिए जारी होता है। किसके लिए दोस्तों? ट्रांसपोर्ट लाइसेंस के लिए दो, जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल हो 2 साल के लिए, और जो प्राइवेट व्हीकल होते हैं इनके लिए 15 साल के लिए जारी होता है। ये बात आपको ध्यान रखने लेनी है। अगले प्रश्न पे मैं चलता हूं, बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर पंजीकरण प्रमाण पत्र की। तो तुरंत आपको धारा 39 याद रखनी है, यानी कि आरसी होनी चाहिए, नहीं है तो बिना आरसी का प्रयोग धारा एक सौ बानवे और आरसी का गलत प्रयोग धारा एक सौ बानवे बी याद कर लेना। सभी को ये, ये चीजें आपको इंपॉर्टेंट है वो रखनी है। आरसी के बारे में मैं फॉर्म की बात कर लेता हूं। 20 में नया फॉर्म भरा जाता है, 23 में आपको जारी करवाया जाता है, 25 में दोस्तों यहाँ पर आपका रिन्यू होता है, 26 में दोस्तों डुप्लीकेट होता है, 29 में दोस्तों वाहन को बेचने पर इसकी सूचना दी जाती है, 30 के तहत इसमें मालिक का नाम बदल देते हैं। दोस्तों 34 की बात करता हूं तो हाइपोथेकेशन यानी कि गिरवी रखना, समझौता पत्र कोई होता है तो इस प्रकार से 34 में समझौता होता है, 35 में समझौते को समाप्त कर दिया जाता है। ये आरसी के संबंध में फॉर्म थे। तो अगले प्रश्न पे हम चलते हैं, प्रश्न संख्या 28, डीजल और पेट्रोल इंजन में तुलनात्मक रूप से डीजल इंजन की विशेषता नहीं है। ऑप्शन नंबर 1 है, काफी अच्छा प्रश्न ये दोस्तों। इस प्रश्न का जिसने जवाब बता दिया दोस्तों, मैं वादा करता हूं आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। सभी देखते हैं, सभी का मैं स्वागत करता हूं, सभी मैं आपसे ये विशेष आशा रखता हूं आप सभी जवाब देंगे। अक्रम जी, मोनू जी, दीपक जी, राकेश जी, निशान जी, जीतू जी, कमलेश जी, मोई जी, सभी जवाब देंगे। दिवाकर जी, शुभम जी, जिद्दी छोरा, ये आप सभी कमेंट में आपके देख रहा हूं, पीछे कमेंट दे रहे हैं। इस प्रश्न का जवाब मैं आपका देखने वाला हूं, आप क्या देते हैं। सुरेश जी, प्रमोद जी, देसी जाट, रोहित जी, सतीश जी, इमरान जी, गुलाब जी, रामनिवास जी, लोकेश जी, जीतू यादव, महेंद्र, योगेश जी, आप सभी का कमेंट सेक्शन में आपका जवाब देख रहा हूं। पहले आपने कमेंट किया है, इस प्रश्न का कमेंट आपको पक्का करना पड़ेगा। देखते हैं कौन कौन करता है। ये क्लास मैंने आपको ऑलरेडी करवा दी है डीजल पेट्रोल की, और काफी अच्छा प्रश्न है। डीजल और पेट्रोल इंजन में तुलनात्मक रूप से डीजल इंजन की विशेषता नहीं है। डीजल इंजन की विशेषता नहीं है। डीजल के लिए गलत कौन सा है? अधिक शोर करता है, बिल्कुल सही है। ये भारी लोड खींचने में सक्षम होते हैं, बिल्कुल सही है। ये इंजन सर्दी के मौसम में आसानी से स्टार्ट नहीं होते, ये भी सही है। तो अब ऑप्शन नंबर 1 बच गया, ये इंजन कम प्रदूषण करते हैं। तो प्रदूषण कम करते हैं तो ज्यादा कौन करता है दोस्तों? ये डीजल ही ज्यादा करता है। कम कौन करता है दोस्तों? पेट्रोल इंजन कम करता है। ये आपको ध्यान में थोड़ा सा रखना है दोस्तों, काफी अच्छा यहां पर प्रश्न पूछा गया था। पेट्रोल वाहन की बात आ जाए तो सीधी सी बात है, छोटी गाड़ियों में इसका प्रयोग होगा, हल्के वाहनों में काम होगा, लोड कम जो लेते हैं उनमें दोस्तों काम आएगा। बात दोस्तों अगर स्पीड की आ जाती, बात दोस्तों स्पीड की आ जाती तो दोस्तों यहां पर स्पीड ज्यादा किसकी होती है? पेट्रोल की, क्योंकि ये अधिक गति में, अधिक तेज गति में चलने में काम है वो करते हैं।
लोड की आ जाती है तो लोड डीजल इंजन है। दोस्तों आप देखते हैं ट्रक है, उनमें डीजल क्यों डाला जाता है, पेट्रोल क्यों नहीं? क्योंकि पेट्रोल इंजन है उसमें दोस्तों यहाँ पर जो है पावर कम होती है, इनके पास में क्या होती है, पावर कम होती है, ताकत कम होती है, लोड कम सहन कर पाते हैं। इसीलिए जो जितने भी माल वाहक होते हैं, माल का वहन करते हैं या जो माल ढोने वाले वाहन होते हैं, उनको दोस्तों पेट्रोल सॉरी डीजल इंजन बनाया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब है वो हो जाएगा। काफी अच्छा प्रश्न था, जिन्होंने दोस्तों सभी साथियों को बधाई, सभी को बधाई। काफी स्टूडेंट्स ने यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बताया है, अधिक ने बी सी डी सबने, जिसने बी और सी और डी बताया है। दोस्तों आपकी भैंस को पानी से निकालना पड़ेगा, आपकी भैंस है पानी में जा चुकी है, आपकी भैंस गई पानी में, तो बाहर निकाल के लाओ। ऐसे भैंस पानी में जाएगी तो आप दूध दही कैसे खाओगे, कहां से खाओगे? तो तुरंत इसका जवाब है, आपको सही जवाब देना चाहिए था, नहीं दिया कोई बात नहीं, आगे से ध्यान रखना। अगले प्रश्न भी मैं चलता हूं। दोस्तों अगर ऐसे गलत प्रश्न के जो इस गलत करोगे तो दोस्तों फिर तो पड़ोसी है आपकी छाती पे डीजे बजाने वाला है और वो ये मुंह पे ये भी कहने वाला है भैया तुझसे कुछ नहीं होगा, भैया तुझसे कुछ नहीं होगा, तेरे बस की बात नहीं है दोस्तों, यहाँ पे नौकरी लगना, नौकरी लगने का काम हमारा है, तू कुछ नहीं कर पाएगा, ऐसा वो कह सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर कहते हैं कि रख हौसला वह मंजर भी आएगा, रख हौसला वह मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समुद्र भी आएगा। यूं थक कर, यूं थक कर ना बैठो इस राही के मुसाफिर, जीत भी मिलेगी और जीत के मिलने का मजा भी आएगा। पड़ोसी को कह दो कि हम भी तैयार हैं, हम भी तैयार हैं बेटा, तू भी तैयार है डीजे पे नाचने के लिए। किस खुशी में? जब मैं दिल्ली पुलिस में ड्राइवर बन के आऊंगा, जब मैं वर्दी पहन के आऊंगा तो तेरी खोपड़ी में छेद करेंगे और तेरी छाती पे हम डीजे बजाने वाले हैं। इस प्रश्न का जवाब इतने में आ जाना चाहिए था, मैं वेटिंग में था। तो यहां पर वाहन की बैटरी के संबंध में सही कथन नहीं है, वाहन की बैटरी के संबंध में आपको सही कथन नहीं है यह बताना है, यानी गलत कौन सा है। ऑप्शन नंबर एक है, यह वाहन, यह वाहन का स्टोरेज सिस्टम होता है जो सभी वाहनों में डायनेमो से चार्ज होता है, ठीक है। नंबर दो, हल्के वाहनों में 12 वोल्ट की बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है। नंबर तीन, बैटरी में लिक्विड के रूप में डिस्टिल्ड वाटर भरा जाता है, ठीक है। नंबर चार, बैटरी की स्पेसिफिक ग्रेविटी हाइड्रोमीटर से देखी जाती है। पहली बात तो इस प्रश्न का जवाब कमेंट सेक्शन में बता दे, इतना खतरनाक प्रश्न है भैया, राज सर ने पता नहीं कहां से उठा के पटक दिया, पटका नहीं है बनाया है। किसी भी बुक में यह प्रश्न आपको आज तक आपने देखने, आपको देखने को नहीं मिला होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। ऐसे प्रश्न बनाए जाते हैं भैया, ऐसे प्रश्नों से ही हम सीखते हैं। ऐसे उठा के पटक दिया। अब क्या होता है इलेक्ट्रोलाइट, क्या सल्फ्यूरिक एसिड, गंधक का तेजाब, डिस्टिल्ड वाटर, पानी, बारिश का पानी, हाइड्रोमीटर, स्पेसिफिक ग्रेविटी, ये सब चीज़ें हम जान तो लेते हैं, कंफ्यूज तो हो जाते हैं, रट तो लेते हैं, लेकिन जानकारी प्राप्त नहीं करते कि भाई सच में एक्चुअल में इसकी कंडीशन क्या होती है।
दोस्तों मैं बता देता हूं, वाहन के अंदर बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है। बैटरी 12 वोल्ट की हल्के मोटर वाहनों में होती है, बड़े वाहनों में 24 वोल्ट की होती है। वोल्ट VOLT याद रख लेना, खोपड़ी में आपको छेद करना है तो इस वोल्ट को याद रख लेना। बैटरी की क्षमता किसमें व्यक्त की जाती है पूछ ले, ampere per hour, ampere per hour यानी एम्पियर प्रति घंटा के हिसाब से यहां पर बैटरी की क्षमता है वो व्यक्त की जाती है। यहां पर मैं बात करता हूं बैटरी के अंदर लिक्विड की, तो इस लिक्विड को दोस्तों इलेक्ट्रोलाइट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? इलेक्ट्रोलाइट बोला जाता है, इलेक्ट्रोलाइट। अभी इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है दोस्तों? ये दोस्तों दो चीजों का मिश्रण होता है। एक तो होता है H two S O four, H two S O four plus दोस्तों होता है आपके पानी, डिस्टिल्ड वाटर, वाटर जिसे कहते हैं, डिस्टिल्ड वाटर हो जाएगा। इन दो चीजों का दोस्तों ये मिश्रण होता है। अनुपात का पूछ ले तो दोस्तों एच टू एस ओ फोर का 40 होता है और वाटर का 60 होता है। बात करता हूं यहां पर दोस्तों इलेक्ट्रोलाइट की, तो यहां पर एच टू एस ओ फोर को गंधक का तेजाब या सल्फ्यूरिक एसिड के नाम से भी जाना जाता है। बात करता हूं दोस्तों वाहनों में बैटरी का प्रयोग किया जाता है तो कौन सी बैटरी होती है, तो दोस्तों वहां पर आप कह सकते हैं कि यहां पर एसिड वाली बैटरी, यहां पर एसिड वाली बैटरी का इस्तेमाल है वो किया जाता है। लेकिन बात करें नए जो इलेक्ट्रिक वाहन आते हैं इनमें लिथियम बैटरी का इस्तेमाल है वो ज़्यादा आज है वर्तमान में किया जा रहा है, क्योंकि उनकी पावर अधिक होती है और उनमें लिक्विड के रूप में कुछ भी डाला नहीं जाता, वो सूखी बैटरी होती है। अब दोस्तों यहां पर बात करते हैं कि एक ड्राइवर, एक ड्राइवर दोस्तों बैटरी में लिक्विड भरेगा, टॉप अप करेगा तो किसका करेगा? टॉप अप करेगा तो वो दोस्तों वाटर भरेगा। क्या भरेगा? वाटर भरेगा, न कि गंधक, न कि गंधक। अब दोस्तों आप कहोगे सर ये गंधक क्या होता है, वाटर क्या होता है? दोस्तों मैंने बताया था बैटरी के अंदर जो लिक्विड होता है गंधक और वाटर का मिश्रण होता है। अब दोस्तों एक होता है स्पेसिफिक ग्रेविटी मापी जाती है, हाइड्रोमीटर से मापी जाती है, ये क्या लफड़ा है दोस्तों? हाइड्रोमीटर जो यंत्र होता है वो इस लिक्विड का गंधक प्लस वाटर का जो मिश्रण होता है, इसमें मैंने बताया था 40% क्या होता है दोस्तों, 40% आपका गंधक होता है और 60% है वो पानी होता है। तो ये हाइड्रोमीटर है वो इस मिश्रण में, मिश्रण कितना है, 100 है, यानी कि आपका स्पेसिफिक ग्रेविटी यहां पर किसमें देखी जा रही है, इलेक्ट्रोलाइट, यानी कि 40 और 60 दोनों की 100% इन दोनों की देखी जा रही है। लेकिन इसमें मात्रा किसकी देखी जाएगी, मात्रा देखी जाएगी गंधक की, कि भैया जो ये इतना पानी है इसमें जो ये लिक्विड है, इस लिक्विड में यहां पर जो गंधक था, जो एच टू एस ओ फोर था, जो सल्फ्यूरिक एसिड था, इसकी मात्रा कहीं कम तो नहीं हो गई है। अगर कम हो गई है तो इसमें आपको तेजाब डालना है, कम नहीं है तो टॉप अप करने के लिए वाटर डालना है। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अब बता दो इस प्रश्न का जवाब क्या होगा। अभी भी नहीं आया गुरुजी, अभी भी बी सी डी में कंफ्यूज है।
ए की ओर कोई नहीं देख रहा। दोस्तों यहां पर ए में पूछा गया है, ए में लिखा गया है ये वाहन का स्टोरेज सिस्टम होता है, बिल्कुल सही बात है, जो सभी वाहनों में डायनेमो से चार्ज होता है। तो भैया अल्टरनेटर भी तो होता है, अल्टरनेटर डायनेमो दोनों चीजें आपको पता होनी चाहिए। पुराने वाहनों में डायनेमो होता है ओल्ड व्हीकल, न्यू व्हीकल होते हैं इनमें तो अल्टरनेटर होता है। फर्क क्या होता है, अल्टरनेटर एसी करंट निकालता है, डायनेमो है वो डीसी निकालता है। बात इनमें अंतर की है तो जो आपका डायनेमो होता है, डायनेमो दोस्तों इंजन की जो स्पीड होती है उसी पे काम करता है। इंजन तेज चलेगा तो एनर्जी निकालेगा, नहीं तो नहीं निकालेगा। अल्टरनेटर क्या कहता है, भैया तू तेज चल चाहे धीरे चल, चाहे तेज चल चाहे धीरे चल, मैं तो आपको लाइट देता रहूंगा, मैं तो आपको करंट है देता रहूंगा। तो हमने कहा भैया तू अगर धीरे में भी खुश है तेज में भी खुश है तो तू ही आ जा। हमने अल्टरनेटर को बुला लिया, डायनेमो को बाय बाय कह दिया। तो आपको याद रखना है वर्तमान में वाहनों में अल्टरनेटर का इस्तेमाल किया जाता है, इसमें एसी करंट उत्पन्न होती है, एसी को डीसी में रेक्टिफायर के रूप में बदला जाता है, फिर डीसी में कन्वर्ट किया जाता है, डीसी को बैटरी को दी जाती है। इस प्रकार से आपको याद रखना है, बैटरी हमेशा डीसी से चार्ज होती है, यह भी याद रखना है। इस उल्टे फ्लो को रोकना यानी बैटरी से करंट वापस है अल्टरनेटर की ओर न जाए, इसका काम भी ये रेक्टिफायर करता है। क्या करता है, रेक्टिफायर काम करता है, उल्टे फ्लो को, पावर के उल्टे फ्लो को बचाता है। तो यहां पर अब आपको समझ में आ गया होगा कि भी वाहनों में डायनेमो से ही चार्ज किया जाता है, सभी वाहनों में डायनेमो से चार्ज होता है, ये गलत हो गई ये बात। तो यहां पर ऑप्शन नंबर ए जिसने दिया है वो दोस्तों आपने तो दोस्तों पड़ोसी की छाती पे डीजे बजाने की दोस्तों कहावत को है वो सिद्ध करने का ठान लिया है। रात सब जो दोस्तों मोबाइल में बजा रहे हैं और आप सच में बजाने के लिए लालायित हैं, पक्का बजाएंगे। दोस्तों आज का तीसवां प्रश्न है, वाहन में गति पालक, ये शब्द कहां से आ गया भैया? ये गति और पालक, पालक की सब्जी बनाई जाती है और गति दोस्तों किसकी होती है, गाड़ी की होती है, लेकिन ये गति और पालक दोनों आ गया। गति पालक पहिए का प्रयोग कहां पर किया जाता है? तो दोस्तों आपको भी सर सभी को पता है, चार पहिए होते हैं और चार पहिए तो पहियों के रूप में वहीं पर अक्षर में काम आएंगे। पिछले पहिए के पास में, आगे के पहिए में, प्रोपेलर शाफ्ट पर, इंजन शाफ्ट पर। अब इंजन शाफ्ट पर पहिए का काम क्या है? प्रोपेलर शाफ्ट पर भी पहिए का कोई काम नहीं है। आगे के पहिए में पहिया, पिछले पहिए में पहिया, मतलब क्या हुआ, पहिया गया कहां? ये दोस्तों गतिपालक पहिया नहीं, इसको दोस्तों इसका दूसरा नाम है फ्लाईव्हील। दोस्तों फ्लाईव्हील आपको मजा आया होगा सुन के। जो स्टूडेंट मेरे पास में पहले से पढ़ रहे हैं वो तो पहले से जानते हैं। तो गतिपालक पहिया बोलते हैं फ्लाईव्हील को। दोस्तों ये एक प्रकार का भारी पहिया होता है। क्या होता है? भारी पहिया होता है। अब आपको समझ में आ गया होगा इसका प्रयोग कहां पर किया जाता है। इसका प्रयोग कहां पर किया जाता है तुरंत कमेंट सेक्शन में छाप दें। दोस्तों आपके इंजन के अंदर होती है क्रैंकशाफ्ट। क्या होती है? क्रैंकशाफ्ट। क्रैंकशाफ्ट का एक तो दोस्तों होता है रियर एंड, एक होता है फ्रंट एंड। दोस्तों जो रियर एंड होता है इस पे दोस्तों आपको फ्लाईव्हील है वो लगा हुआ मिलता है। इसी फ्लाईव्हील पर दोस्तों आपको पता है क्लच को लगाया जाता है, ठीक है। तो यहां पर जो रियर एंड है इसके ऊपर गतिपालक पहिया लगाते हैं और इसी क्रैंकशाफ्ट को दोस्तों, इसी क्रैंकशाफ्ट को इंजन शाफ्ट बोला जाता है। मैंने बताया इसके दो भाग होते हैं, Rear end, front end. Front end पर दोस्तों यहाँ पर एक तो केम शाफ्ट लगाई जाती है सबसे ऊपर, दोबारा से बता देता हूं मैं, सबसे ऊपर लगाई जाती है केम शाफ्ट। क्या लगाई जाती है? केम शाफ्ट लगाई जाती है। और इसी केम से आपका जो फ्यूल पंप है या जो आपका ऑयल पंप है या आपका जो वाल्व मैकेनिज्म है, इन सबको इसी के माध्यम से चलाया जाता है। बात करते हैं रेडिएटर फैन की, तो दोस्तों रेडिएटर फैन जो होता है इसी इंजन शाफ्ट पर पुली के माध्यम से चलाया जाता है। तो आपको ये छोटी छोटी बातें हैं। अल्टरनेटर की बात करें, इसको भी अल्टरनेटर को भी इसके माध्यम से चलाया जाता है। तो ये फ्रंट एंड पे अल्टरनेटर और दोस्तों यहाँ पर रेडिएटर फैन ये फ्रंट एंड पे लगा रहता है। अल्टरनेटर हो गया, रेडिएटर फैन हो गया और केम शाफ्ट, केम जो है होती है, जो केम शाफ्ट होती है, इसको चलाने के लिए पुली, ये तीनों पुलियां दोस्तों क्रैंक शाफ्ट यानी कि इंजन शाफ्ट के ऊपर लगी होती है। तो आपको याद रखना है क्रैंक शाफ्ट का मतलब इंजन शाफ्ट है। तो दोस्तों तीसवां प्रश्न आज का हमारा पूर्ण हुआ। दोस्तों आज की क्लास यहीं तक हम समाप्त करना चाहेंगे, काफी लंबी क्लास हो चुकी है। फिर से हम कल मिलेंगे। दोस्तों अभी तक आपको पता नहीं है तो आप तुरंत हमारे टेलीग्राम पे अभी हाजिर हो जाइए और तुरंत हमारे टेलीग्राम पर है दोस्तों फ्री की क्विज करने वाली है और फ्री की जो क्विज है इसमें दोस्तों यहां पर मैं प्रश्न की जो है खोपड़ी में छेद करने वाले हैं। प्रश्न की खोपड़ी में छेद करेंगे कहां पर? अब टेलीग्राम पर। इतने में तो दोस्तों फ्री में यूट्यूब पे किया है, अब फ्री में टेलीग्राम पे, फ्री में यूट्यूब, फ्री में टेलीग्राम, हम खेलते हैं फ्री में, फ्री में। तो दोस्तों आ जाइए तुरंत टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों अभी तक आपने कोर्स ज्वाइन नहीं किया है तो कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। बेस्ट बुक है वो प्राप्त करना चाहें तो बेस्ट बुक आप प्राप्त कर सकते हैं। दोनों का लिंक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। Study at home driver app Bharat का सबसे महान ऐप है जिसे आप डाउनलोड यहां पर कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का सेशन काफी अच्छा रहा है। सभी को राम राम, सभी का स्वागत है, सभी का मैं दोस्तों यहां पर सभी को टाटा बाय बाय, जय हिंद जय भारत, दिल्ली पुलिस की जय दोस्तों, दिल्ली पुलिस की जय, भारत माता की जय, जय हिंद जय मात।